Hello my dear students, welcome back to another video. बच्चों tenth standard algebra chapter one linear equations in two variables हमारा कंटिन्यू है। अब तक हमने practice set one point one, one point two and one point three complete solve कर लिया है। उन वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। आज हम practice set one point four करेंगे। इसके सोल्यूशंस थोड़े से लेंदी हैं लेकिन स्टेप्स बहुत सिंपल हैं, तो अगर आप उन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो सोल्यूशन बहुत ईजी हो जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि जब कभी भी न्यू वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। बच्चों Practice set one point four में फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है two upon x minus three upon y is equal to fifteen. Second equation दी है eight upon x plus five upon y is equal to seventy seven. ये जो है ये डाउन में है, मतलब फ्रैक्शन में है। अगर आप इसको ऊपर लेकर जाते हो तो इसका पावर हो जाता है minus one. Linear equation in two variable का हमारा रूल था कि उसका पावर हमेशा वन होना चाहिए और उसमें दो वेरिएबल होना चाहिए। तो दो वेरिएबल तो है, लेकिन जब इसको आप ऊपर लेकर जाओगे तो इसका पावर का साइन चेंज हो जाएगा और ये लीनियर इक्वेशन नहीं रहेगा। तो हमें क्या करना होगा, कुछ तो ऐसा जुगाड़ करना होगा जिससे कि पहले ये लीनियर इक्वेशन बन जाए और उसके बाद हमें इसको सॉल्व करना होगा। तो अगर आप ध्यान देते हो तो ये वन अपॉन एक्स है, ठीक है। अगर मैं टू को सेपरेट कर कर लिखूँ और ये जो थ्री है इसको अगर मैं सेपरेट कर कर लिखूँ तो ये आपका बन जाएगा वन अपॉन वाई। जस्ट यहाँ पर मैंने क्या किया, टू को बाहर ले लिया और थ्री को बाहर ले लिया, तो ये आपका वन अपॉन एक्स हो जाएगा और ये आपका वन अपॉन वाई हो जाएगा। तो यही यहाँ पर हमको करना है। Let one upon x is equals to p, ये जो आपका वन अपॉन एक्स है इसको मैं p ले लेता हूँ and one upon y is equals to q ले लेता हूँ, ठीक है। अब आपका देखिए ये इक्वेशन वन क्या बनेगा, यहाँ पर आपका बन जाएगा टू पी, है ना। देखिए ये वन अपॉन एक्स को मैंने p लिया है तो ये वन अपॉन एक्स जो है आपका p बन जाएगा, माइनस थ्री आपका जैसा है वैसे ही रहेगा, ये वन अपॉन वाई आपका बन जाएगा q is equals to fifteen. ये आपकी इक्वेशन बन जाएगी थ्री। और इस वाले इक्वेशन में क्या होगा, यहाँ पर एट वन अपॉन एक्स की जगह यहाँ पर भी हमारा p आ जाएगा, प्लस फाइव ऐसे ही रहेगा, वन अपॉन वाई यहाँ पर q बन जाएगा is equals to seventy seven. ये आपकी बन जाएगी इक्वेशन नंबर फोर। अब इसके बाद जो आपने practice set one point one में किया था जिस मेथड से, उसी मेथड से आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। इन दोनों में से या इन दोनों में से किसी एक वेरिएबल के नंबर को सेम कर दीजिए और उसके बाद आपको आगे का स्टेप्स तो आता ही है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ये जो इक्वेशन नंबर थ्री है इसको मल्टीप्लाई करता हूँ फोर से। यहाँ पर मैं लिखूंगा मल्टीप्लाइंग इक्वेशन थ्री बाय फोर। यहाँ पर जब मैं फोर से मल्टीप्लाई करूंगा थर्ड वाली इक्वेशन को तो ये फोर टू ज़ा एट पी हो जाएगा, माइनस वैसे ही रहेगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व क्यू आएगा is equals to four को जब आप फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पर आपको सिक्सटी मिलेगा। ये इक्वेशन आपका बन जाएगा फिफ्थ वाला। अब आप क्या करोगे, यहाँ पर देखिए इक्वेशन फोर एंड फाइव, अब यहाँ पर एट पी एट पी है तो हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों को माइनस करेंगे। तो यहाँ पर आप लिखेंगे सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन फाइव फ्रॉम फोर। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इक्वेशन फोर को लिख देते हैं और इक्वेशन फाइव है eight p minus twelve q is equals to sixty.
सब्ट्रैक्ट करना है तो यहाँ पर माइनस, यहाँ पर हम माइनस डालेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ पर भी माइनस। तो अब यहाँ पर एट पी और एट पी ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर आपको मिलेगा seventeen Q is equals to, यहाँ पर भी आपको सेवनटीन मिलेगा। अब देखिए क्यू फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, क्यू को सिंगल कर देंगे, ये सेवनटीन ऐसे ही रहेगा और ये वाला सेवनटीन मल्टीप्लाई में है, यहाँ पर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, दोनों ही सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन वन ज़ा, तो क्यू का वैल्यू यहाँ पर आपको वन मिलेगा। अब हम क्या करेंगे, इस क्यू के वैल्यू को इक्वेशन थ्री या फोर में पुट करके पी का वैल्यू निकालेंगे। तो लिखिए यहाँ पर substituting Q is equals to one in equation three, third वाला इक्वेशन यहाँ पर है, आपको दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, पी का निकालना है वैल्यू, तो टू पी ऐसे ही रहेगा, माइनस थ्री भी ऐसे ही रहेगा, यहाँ पर क्यू की जगह आ जाएगा one is equals to fifteen भी ऐसे ही रहेगा। अब आगे सॉल्व कीजिए, two P minus three is equals to fifteen, यहाँ पर टू पी फिर से वैसे ही रहेगा, is equals to ये फिफ्टीन भी ऐसे ही रहेगा, ये माइनस थ्री है is equals to के राइट हैंड साइड में आके प्लस थ्री हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको two P is equals to fifteen plus three eighteen होगा। पी का वैल्यू निकालना है तो एटीन यही रहेगा, ये टू को राइट हैंड साइड में फेंक दो, ये देखो टू के टेबल में कट होता है, टू वन ज़ा टू, टू नाइन ज़ा एटीन, देयरफॉर पी का वैल्यू यहाँ पर आपको नाइन मिलेगा। और यहाँ पर हम लिखेंगे therefore P comma Q is equals to nine comma one. अब देखिए क्वेश्चन में आपको एक्स एंड वाई पूछा है, यहाँ पर हमने पी एंड क्यू सपोज किया था। अब हमें क्या करना होगा, ये जो पी और क्यू की वैल्यू हमें मिली है इसको हमें रीसब्स्टिट्यूट करना होगा। अब ये रीसब्स्टिट्यूट क्यों करेंगे, क्योंकि हमें जो क्वेश्चन पूछा गया है वो एक्स और वाई में पूछा गया है और हम यहाँ पर पी एंड क्यू में निकाल रहे हैं। तो कैसे करेंगे हम, यहाँ पर हम लिखेंगे resubstituting the values of P and Q we get. तो हमने वन अपॉन एक्स को क्या लिया था, पी लिया था। अब पी हमें मिला है नाइन, बराबर, और वन अपॉन वाई को हमने लिया था क्यू, जो कि हमें मिला है वन। तो यहाँ पर x की वैल्यू आपको मिलेगी वन अपॉन नाइन और यहाँ पर y की वैल्यू तो वन ही मिलेगी, ठीक है। देखिए इस नाइन को अगर आप यहाँ पर लेकर आ जाते हो तो ये वन अपॉन नाइन हो जाएगा, तो x की वैल्यू आपको वन अपॉन नाइन मिलेगी, और इस y को अगर आप राइट हैंड साइड भेजते हो तो ये वन हो जाएगा, तो y की वैल्यू आपको वन मिलेगी, ठीक है। तो आपका सोल्यूशन क्या रहेगा, therefore x comma y is equals to one upon nine comma one is the solution. ये है उसका कंप्लीट सोल्यूशन। एक बार फिर से समझ लीजिए। सबसे पहले आपको जो इक्वेशन दी गई है वो linear equation in two variables नहीं है। तो पहले आपको क्या करना होगा, कुछ ऐसा जुगाड़ करना होगा कि ये linear equation in two variables बन जाए। उसके लिए हमने क्या किया, ये जो वन अपॉन एक्स है, अगर इसको टू को बाहर ले लो तो ये वन अपॉन एक्स हो जाता है, तो हमने वन अपॉन एक्स को पी लिया, ये वन अपॉन वाई को हमने क्यू लिया। अब यहाँ पर आपका एक बोझ कम हो जाता है कि ये जो फ्रैक्शन वाला है ये खत्म हो जाता है। तो फ्रैक्शन खत्म होने के बाद आपको सिंगल ऐसी इक्वेशन मिलती है जो थर्ड होगी और फोर्थ होगी, ठीक है। इसके बाद का सोल्यूशन तो आपको आता ही है जो आपने practice set one point one में किया है। मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों में से किसी एक वेरिएबल्स के वैल्यूज को सेम करेंगे और उसके बाद आप दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट करने के बाद आपको किसी एक वेरिएबल का वैल्यू मिलेगा, उसको आप सब्स्टिट्यूट करोगे किसी एक इक्वेशन में, थर्ड या फोर्थ में, और दूसरे वाले वेरिएबल का वैल्यू निकालोगे और फिर इस तरीके से आपको दोनों वेरिएबल्स का वैल्यू मिल जाएगा। जब वैल्यू मिल जाएगा दोनों का तो आप रीसब्स्टिट्यूट करोगे। रीसब्स्टिट्यूट क्यों कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि जो इक्वेशन हमें दी गई है उसमें वेरिएबल्स एक्स एंड वाई है और हमने अज्यूम किया है पी एंड क्यू, तो हमें क्या करना होगा, इस पी और क्यू को रीसब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा इस वाली इक्वेशन में।
जब आप रीसब्स्टिट्यूट करोगे p और q का वैल्यू तो आपको क्या मिलेगा, p की जगह हमने लिया था वन अपॉन एक्स, यानी p जो हमारा था वो वन अपॉन एक्स था, तो p का वैल्यू हमें मिला है नाइन, और वन अपॉन वाई हमने q लिया था, q का वैल्यू हमें मिला है वन। तो हमने क्या किया, जस्ट उस वैल्यू को यहाँ पर डाल दिया और उसको थोड़ा सा रीअरेंज कर दिया, तो आपको मिल गया फाइनल सोल्यूशन। यह है क्वेश्चन नंबर वन। अब आइए क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन में आपको फर्स्ट वाली इक्वेशन ये दी है और सेकंड वाली इक्वेशन ये दी है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, टेन को अलग ले लेंगे। कैसे, देखिए अगर इसको मैं अलग ले लूँ तो यहाँ पर आपके पास बचेगा one upon x plus y, और यहाँ पर अगर मैं टू को बाहर ले लूँ तो यहाँ पर आपके पास बचेगा one upon x minus y. ठीक है, यहाँ पर नंबर टेन है, यहाँ पर फिफ्टीन है, यहाँ पर टू है और यहाँ पर फाइव है। अगर मैं इन दोनों को साइड में निकाल लूँ तो यहाँ पर आपके पास one upon x plus y बचेगा और यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर में यहाँ पर one upon x minus y बचेगा दोनों साइड। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इन दोनों को अज्यूम करूँगा। क्या अज्यूम करूँगा, कोई भी वेरिएबल। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ let one upon x plus y is equals to p ही ले लेते हैं और यहाँ पर one upon x minus y is equals to q ही ले लेते हैं। ठीक है, जैसे हमने फर्स्ट वाले क्वेश्चन में किया था वैसे ही यहाँ पर भी करेंगे। One upon x plus y को p ले लेते हैं और one upon x minus y को q ले लेते हैं। तो अब यहाँ पर मेरा इक्वेशन क्या बनेगा, देखिए टेन ये पूरे की जगह आ जाएगा p plus वैसे ही रहेगा, टू वैसे ही रहेगा, one upon x minus y की जगह हमने लिया है q, बराबर is equals to four. इसको तो हमने कुछ नहीं किया, ये आपका इक्वेशन बन जाएगा थ्री। तो ये जो थर्ड इक्वेशन आपकी बनी है इसको अगर आप ध्यान देते हो तो देखिए ये तीनों ही टू के टेबल में डिवाइड होते हैं। ये टू फाइव टेन हो जाएगा, यहाँ पर ये टू से टू कट हो जाएगा तो यहाँ पर सिर्फ क्यू बचेगा और यहाँ पर ये टू हो जाएगा। और यहाँ पर हमें क्या लिखना होगा, यहाँ पर हम लिखेंगे dividing both side by two. ठीक है, हमने दोनों साइड टू से डिवाइड किया तो हमें ये थर्ड वाली इक्वेशन मिली है। तो अब आपकी ये वाली रहेगी थर्ड इक्वेशन। ठीक है, ये वाली को हमने इसमें कन्वर्ट किया है तो ये आपकी थर्ड इक्वेशन हो गई। अब यहाँ पर अगर आप ध्यान देते हो ये जो सेकंड इक्वेशन है इसको हमें क्या करना होगा, इसको हमें इस जैसा बनाना होगा। तो ये फिफ्टीन ऐसे ही रहेगा, one upon x plus y की जगह हम लेंगे p, minus का माइनस वैसे ही यहाँ पर फाइव और ये one upon x minus y यहाँ पर आपका q हो जाएगा क्योंकि हमने यहाँ पर अज्यूम किया है, is equals to minus two, ये ऐसे का ऐसे ही रहेगा, ये आपका इक्वेशन फोर बन जाएगा। तो हमें क्या करना होगा, ये जो वेरिएबल्स हैं p and q के, इनमें हमें कुछ ऐसा करना होगा, या तो इसके या तो इसके, या फिर इस वाली इक्वेशन में कुछ ऐसा करना होगा कि हमें वैल्यू सेम आ जाए ताकि उसको हम कट कर सकें। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखिए जो ये थर्ड इक्वेशन है इसको अगर मैं फाइव से मल्टीप्लाई कर दूँ तो क्या होगा, देखिए यहाँ पर मुझे फाइव क्यू मिल जाएगा, तो ये प्लस फाइव क्यू और माइनस फाइव क्यू कट हो जाएगा। आइए देखते हैं कैसे मिलेगा। यहाँ पर हम लिखेंगे multiplying equation three by five, five से हम क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं इस वाली इक्वेशन को, क्योंकि यहाँ पर जब हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर फाइव क्यू मिलेगा और यहाँ पर ऑलरेडी फाइव है, तो ये फाइव क्यू और ये माइनस वाला फाइव क्यू कट हो जाएगा। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव प्लस फाइव वन ज़ा फाइव क्यू ऐसे ही रहेगा, is equals to five two ज़ा टेन। ठीक है, ये इक्वेशन आपकी बन जाएगी फिफ्थ वाली। अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन फोर एंड फाइव को ऐड करेंगे। ऐड क्यों करेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस है, तो अगर हम ऐड करते हैं तो ये और ये कट हो जाएगा, माइनस करेंगे तो वो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो फिर ये यहाँ पर आपका कट नहीं हो पाएगा। तो क्या करेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे adding Equation four and five we get, क्या मिलेगा हमें? इक्वेशन फोर आपको दी गई है fifteen p minus five q is equals to minus two. Equation five आपको मिली है twenty five p plus five q is equals to ten. अब हमने क्या कहा है, ऐड करेंगे। अगर हम ऐड करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलेगा फोर्टी पी, आपका ये फाइव क्यू माइनस और ये प्लस फाइव क्यू दोनों कैंसिल हो जाएगा, is equals to यहाँ पर आपको मिलेगा एट। इसको अगर आप आगे सॉल्व करते हो, ये पी को हम ऐसे ही रखते हैं, is equals to eight भी ऐसे ही रहेगा, इस फोर्टी को हम यहाँ पर लेकर जाएंगे तो वो डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है। इसको आगे सॉल्व कीजिए, एट के टेबल में देखिए फोर्टी जाता है, एट वन ज़ा एट, एट फाइव ज़ा फोर्टी, तो पी का वैल्यू यहाँ पर आपको मिलेगा वन अपॉन फाइव। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, पी का जो वैल्यू है उसको सब्सटीट्यूट करेंगे इक्वेशन थर्ड या फोर्थ में। आइए यहाँ पर लिखते हैं, तो क्या मिलेगा हमें, इक्वेशन थर्ड क्या था, इक्वेशन थर्ड यहाँ पर आपका था five p plus q is equals to two, ये है आपका इक्वेशन थ्री। तो यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं, फाइव ऐसे ही रहेगा, p की जगह वन अपॉन फाइव आ जाएगा, plus q is equals to two, ठीक है। देखिए ये फाइव से ये फाइव कट हो जाएगा, तो यहाँ पर मैं one p plus q is equals to two ऐसे ही लिखूंगा। देयरफॉर क्यू को ऐसे ही रहने दो, टू भी ऐसे ही रहेगा, ये प्लस वन यहाँ पर आएगा तो माइनस वन हो जाएगा, तो क्यू का वैल्यू यहाँ पर आपको मिलेगा वन। तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, therefore p comma q is equals to, p का वैल्यू यहाँ पर आपको मिला वन अपॉन फाइव, क्यू का वैल्यू यहाँ पर आपको मिला वन। लेकिन क्वेश्चन में पी एंड क्यू का वैल्यू तो हमें पूछा ही नहीं है, तो इसके आगे हम क्या करेंगे, रीसब्सटीट्यूट करेंगे। तो लिखो यहाँ पर resubstituting the values of p and q we get. तो हमने क्या किया था, p को लिया था one upon x plus y और q को लिया था one upon x minus y, है ना। तो अब p का वैल्यू यहाँ पर हमें क्या मिला, वन अपॉन फाइव मिला, जो one upon x plus y के बराबर था, और q का वैल्यू यहाँ पर हमें मिला one is equal to one upon x minus y, बराबर। अब हम क्या करेंगे, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये जाएगा इधर तो यहाँ पर आपको मिलेगा x plus y is equal to, ये फाइव इधर जाएगा तो यहाँ पर आपको मिलेगा फाइव, तो ये आपका बन जाएगा इक्वेशन सिक्स। और ये सिमिलरली वैसे ही अगर आप करोगे तो यहाँ पर आपको x minus Y मिलेगा और is equal to one, ये आपका बन जाएगा इक्वेशन सेवन। अब इसके बाद हमें क्या करना होगा, क्योंकि ये भी इक्वेशन बन गई, तो अब हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ऐड करेंगे तो देखो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो लिखिए यहाँ पर adding equation six and seven we get x plus y is equals to five, x minus y is equals to one. यहाँ पर हमें प्लस करना है, तो देखिए प्लस वाई माइनस वाई ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर आपको टू एक्स मिलेगा is equals to यहाँ पर सिक्स। एक्स को सिंगल कर देंगे, सिक्स यहीं रहेगा और ये टू को अपोजिट में लेकर आएंगे तो ये डिवाइड में हो जाएगा, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू आपको मिलेगी थ्री। अब जो एक्स का वैल्यू आपको मिला है उसको यहाँ पर किसी भी एक इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करेंगे और वाई का वैल्यू निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप लिखिए, इसका सोल्यूशन यहाँ पर हम कंटिन्यू कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप लिखेंगे substituting x is equals to three in equation six, ठीक है, ये सिक्स वाले में हम पुट करेंगे एक्स का वैल्यू, तो यहाँ पर मुझे क्या मिलेगा, three plus y is equals to five, ठीक है, वाई को ऐसे ही रहने दीजिए, फाइव भी ऐसे ही रहेगा, ये प्लस थ्री यहाँ पर आएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा, तो वाई का वैल्यू यहाँ पर आपको मिलेगा टू। तो फाइनल आंसर आप ऐसे लिखेंगे x comma y is equals to three comma two is the solution. एक बार सोल्यूशन अच्छे से समझ लीजिए। यहाँ पर आपको इक्वेशन जो दी गई थी वो इस टाइप में थी, तो हमने क्या किया, जुगाड़ करके one upon x plus y को p लिया और one upon x minus y को q लिया। जब आपने ये अज्यूम कर लिया तो आपका इक्वेशन इस तरीके का बन गया। जब ये इस फॉर्म में आया तो आपने इस इक्वेशन को डिवाइड किया टू से, तो जब डिवाइड किया टू से तो ये टेन का फाइव बन गया, ये टू कट हो गया और ये टू बन गया, तो ये आपका इक्वेशन थ्री हो गया। इसके बाद आपको जो सेकंड इक्वेशन दी गई थी उसको भी हमने जुगाड़ करके पी एंड क्यू लिया था। इक्वेशन आपका बनेगा fifteen p minus five q is equal to minus two, ये आपका इक्वेशन फोर बन जाएगा। अब हम इसके बाद क्या करते हैं, इन दोनों वेरिएबल्स में से किसी एक वेरिएबल का वैल्यू सेम कर देते हैं, और ये सेम हम क्यों करते हैं, क्योंकि आगे हमें उसे कट करना होता है। जैसे कि आपने practice set one point one में किया है, तो हमने क्या किया, मल्टीप्लाई किया इक्वेशन थ्री को फाइव से, तो जब आपने फाइव से मल्टीप्लाई किया तो ये आपका ट्वेंटी फाइव बन गया, ये आपका फाइव बन गया और ये आपका टेन बन गया। जब ये मिल गया आपको, इसके बाद हमने इक्वेशन फोर एंड फाइव इन दोनों को ऐड किया। ऐड करने के बाद आपको p का वैल्यू मिला वन अपॉन फाइव। जब p का वैल्यू मिला तो p का वैल्यू हमने सब्स्टिट्यूट किया इक्वेशन थर्ड में। थर्ड में सब्स्टिट्यूट करने के बाद आपको q का वैल्यू मिला। जब आपको p and q का वैल्यू मिल गया तो हमने रीसब्स्टिट्यूट किया। जब रीसब्स्टिट्यूट किया तो हमें ये वाली इक्वेशन मिली। जब ये इक्वेशन मिली तो फिर से हमें वही करना पड़ा जो हमने practice set one point one में किया था। ऐड किया, ऐड करने के बाद आपको x का वैल्यू मिला। x का वैल्यू मिलने के बाद आपने सब्स्टिट्यूट किया किसी एक इक्वेशन में और y का वैल्यू निकाला, और इसके बाद आपको फाइनल सोल्यूशन मिला x comma y is equal to three comma two. ये आपका रहेगा फाइनल सोल्यूशन। तो यहाँ पर सोल्यूशन थोड़ा सा लेंदी है, लेकिन स्टेप्स वही है जो आप स्टार्ट से करते हुए आ रहे हो, ठीक है। थोड़ा सा अजम्पशन है स्टार्टिंग में, अगर आप वो सही तरीके से अज्यूम कर लेते हो तो सोल्यूशन आपका बहुत सिंपल और ईजी हो जाता है। आइए थर्ड वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। और थर्ड वाला क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले मैं जरूर कहूंगा कि practice set one point one उसके जो लास्ट के क्वेश्चंस हैं जिसमें आपको वेरिएबल्स अपोजिट वेरिएबल्स सेम आते हैं, उसको थोड़ा सा ध्यान में रखिए, उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लीजिए। अगर नहीं भी करोगे तो मैं आपको आगे समझा दूंगा, ठीक है। तो थर्ड क्वेश्चन में आपको ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, देखिए इस ट्वेंटी सेवन को अगर मैं बाहर ले लूँ तो यहाँ पर मेरे पास क्या बचेगा, यहाँ पर मेरे पास one upon x minus two बचेगा। इस थर्टी वन को अगर मैं बाहर ले लूँ तो यहाँ पर मेरे पास बचेगा one upon y plus three. तो यहाँ पर मैं अज्यूम करूंगा let one upon x minus two is equals to p and one upon y plus three is equals to q. ये हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इक्वेशन को सिंपल बनाना है और linear equation in two variables में लाना है, इसलिए हम ये जुगाड़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपका इक्वेशन बनेगा ट्वेंटी सेवन, इसकी जगह हम p लिखेंगे, प्लस थर्टी वन जैसा है वैसा ही रहेगा, ये one upon y plus three की जगह आ जाएगा q is equals to eighty five, ऐसे ही रहेगा। ये इक्वेशन आपका बन जाएगा थर्ड वाला, ठीक है। और ये जो इक्वेशन दिया गया है ये है थर्टी वन, यहाँ पर हमने इसकी जगह p लिया है तो यहाँ पर p आ जाएगा, यहाँ पर प्लस का साइन वैसे ही, यहाँ पर ट्वेंटी सेवन q हो जाएगा is equals to eighty nine, ये आपका बन जाएगा इक्वेशन फोर। अब यहाँ पर जो मैंने आपको याद दिलाया था practice set one point one में जो हमने किया है, देखिए क्रॉस में सेम वैल्यूज दिख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए ट्वेंटी सेवन पी उसका भाई Q है जिसके साथ ट्वेंटी सेवन है, यहाँ पर Q thirty one के साथ है, उसका भाई P उसके साथ में थर्टी वन है, ठीक है। तो क्रॉस में यहाँ पर आपको सेम नंबर्स दिख रहे हैं जो हमने ऑलरेडी सेम टाइप का sum practice set one point one में सॉल्व किया है। तो हम क्या करते थे इस टाइप के क्वेश्चंस में, फर्स्ट हम ऐड करते थे और उसके बाद सब्ट्रैक्ट करते थे। तो आइए पहले एडिशन कर लेते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे adding equation three and four we get, यहाँ पर twenty seven P plus thirty one Q is equals to eighty five, thirty one P plus twenty seven Q is equals to eighty nine. दोनों को ऐड करना है तो यहाँ पर प्लस का साइन हम डाल देंगे। अब एडिशन करोगे तो यहाँ पर देखिए seven plus one eight, two plus three five, ठीक है। यहाँ पर पी आ जाएगा, यहाँ पर प्लस की साइन, अगेन यहाँ पर मुझे फिफ्टी एट मिलेगा लेकिन वेरिएबल क्यू होगा, is equals to nine plus five fourteen, four यहाँ पर आ गया, eight plus eight sixteen plus one seventeen, तो यहाँ पर वन सेवेंटी फोर आपको मिलेगा। इसमें हम डिवाइड कर सकते हैं फिफ्टी एट से, क्योंकि जब हम फिफ्टी एट से डिवाइड करेंगे तो देखिए ये दोनों कट हो जाएंगे और यहाँ पर भी कुछ एक नंबर मिलेगा। तो सबसे पहले आप चेक कीजिए फिफ्टी एट के टेबल में वन सेवेंटी फोर आता है क्या, चेक कीजिए जब तक मैं यहाँ पर डिवीजन कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपको मिलेगा पी, यहाँ पर आपको मिलेगा क्यू is equal to क्या मिला आपको नंबर, यहाँ पर आपको नंबर मिलेगा थ्री, बराबर। फिफ्टी एट के टेबल में वन सेवेंटी फोर थ्री times आता है और यहाँ पर हम लिखेंगे डिवाइडिंग, ठीक है। जब हमने दोनों साइड अट्ठावन से डिवाइड किया तो यहाँ पर अट्ठावन कट हो गया, यहाँ पर भी अट्ठावन कट हो गया, वन वन है, वन वन हम नहीं लिखते हैं, और यहाँ पर डिवाइड किया तो ये वन सेवेंटी फोर कट हो गया थ्री टाइम्स अट्ठावन के टेबल में। तो ये जो आपको मिला है p plus q is equals to three, ये आपका इक्वेशन रहेगा फिफ्थ वाला, ठीक है। फोर्थ तक हमने कर लिया था, अब ये रहेगा फिफ्थ वाला इक्वेशन। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। पहले हम ऐड करते हैं फिर सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो अब हम करेंगे सब्ट्रैक्ट। तो यहाँ पर लिखिए subtracting equation four from three we get, क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पर हम माइनस की साइन डालेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा माइनस फोर पी, यहाँ पर आपको मिलेगा plus four Q, plus four इसीलिए क्योंकि यहाँ पर बिगर नंबर थर्टी वन है, is equal to यहाँ पर आपको मिलेगा माइनस फोर, माइनस इसीलिए क्योंकि यहाँ पर एटी नाइन बिगर है। तो यहाँ पर मैं अगर वन लाना चाहता हूँ तो मुझे क्या करना होगा, माइनस फोर से दोनों जगह डिवाइड करना होगा। तो ये सिर्फ पी रहेगा, यहाँ पर माइनस क्यू आ जाएगा, is equals to यहाँ पर वन मिलेगा, ठीक है। और ये मेरा इक्वेशन नंबर रहेगा सिक्स। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे ब्रैकेट में, dividing both sides by minus four. अगर ये नहीं समझ आ रहा है तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, देखिए ये इक्वेशन हमें दी गई थी, बराबर। हमने यहाँ पर क्या कहा, माइनस फोर से दोनों जगह डिवाइड करना है, तो यहाँ पर भी माइनस फोर आ जाएगा, यहाँ पर भी माइनस फोर और यहाँ पर भी माइनस फोर डिवाइड करना है हमें। तो देखिए ये माइनस फोर से ये माइनस फोर कट हो गया, यहाँ पर ये फोर से ये फोर कट हो गया, लेकिन माइनस प्लस माइनस होता है तो इसीलिए यहाँ पर माइनस की साइन आएगी, और यहाँ पर ये फोर से ये फोर कट हो गया तो वन बचा। तो इक्वेशन हमें क्या मिलेगी, यहाँ पर सिंगल पी बचेगा, यहाँ पर माइनस क्यू बचेगा, यहाँ पर वन बचेगा। तो वही इक्वेशन यहाँ पर हमें मिली है, p minus q is equal to one. अब हम क्या करेंगे, जो इक्वेशन हमें चाहिए था वो इक्वेशन हमें मिल गई है, इक्वेशन फाइव एंड सिक्स। अब इसके बाद हम करेंगे हमारा जो फर्स्ट वाला स्टेप था, ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे adding equation five and six we get, add करना है तो यहाँ पर आपका आ जाएगा टू पी और ये प्लस माइनस दोनों कट हो जाएगा, is equal to यहाँ पर आ जाएगा फोर, ठीक है। पी का वैल्यू यहाँ पर आपको मिलेगा टू। कैसे मिला, देखिए ये टू यहाँ पर जाएगा तो ये टू वन ज़ा टू टू ज़ा, तो आपको पी का वैल्यू टू मिलेगा। अब इसके बाद हम करेंगे सब्सटीट्यूट, तो लिखिए यहाँ पर substituting p is equals to two in equation five. Fifth वाली इक्वेशन में जब हम इसको पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए p की जगह हम लेंगे टू प्लस क्यू ऐसे ही रहेगा is equals to three, ठीक है। Q का वैल्यू मुझे निकालना है तो q को अकेला कर दो, थ्री ऐसे ही रहेगा, ये टू इधर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, तो देयरफॉर q का वैल्यू यहाँ पर मुझे मिलेगा वन। अब यहाँ पर सोल्यूशन एंड नहीं होता है, इसके बाद हम करेंगे रीसब्स्टिट्यूटिंग। अब इसके बाद का सोल्यूशन यहाँ पर करते हैं, यहाँ पर आप लिखेंगे resubstituting the values of P and Q। देखिए P का वैल्यू टू मिला था, ठीक है, P हमने क्या लिया था, P हमने लिया था one upon x minus two, तो यहाँ पर हम लिखेंगे one upon x minus two and Q का वैल्यू यहाँ पर हमें वन मिला, Q हमने क्या लिया था one upon y plus three, बराबर। अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए ये टू ऐसे ही रहेगा, यहाँ पर x minus two is equals to one and ये आपका y plus three is equals to one. इसके बाद हम क्या करेंगे, ये टू को अंदर भेजेंगे तो ये टू एक्स हो जाएगा माइनस टू टू ज़ा, यहाँ पर four is equals to one and y का वैल्यू अगर यहाँ से हम निकालना चाहें तो कैसे निकलेगा, y को सिंगल कर दीजिए, वन ऐसे ही रहेगा, ये प्लस थ्री वहाँ जाएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा। आ रहा है समझ में। अब इसके आगे यहाँ पर अगर आप सॉल्व करते हो तो टू एक्स ऐसे ही रहेगा is equals to ये वन ऐसे ही रहेगा, माइनस फोर यहाँ पर आएगा तो प्लस फोर हो जाएगा, यहाँ पर y अगर आप देखें तो y का वैल्यू यहाँ पर माइनस टू मिलेगा आपको। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, देयरफॉर टू एक्स ऐसे ही रहेगा, यहाँ पर ये हो जाएगा फाइव, x का वैल्यू निकालना है तो x को सिंगल कर दीजिए, फाइव ऐसे ही रहेगा, ये जब उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में है तो यहाँ पर आएगा तो डिवाइड हो जाएगा, एंड y तो यहाँ पर आपको मिल चुका है माइनस टू, ठीक है। तो फाइनल सोल्यूशन कैसे लिखेंगे, x comma y is equals to five upon two comma minus two is the solution. इस तरीके से आपका आएगा फुल सोल्यूशन। तो एक बार थर्ड वाला सोल्यूशन अच्छे से समझ लीजिए, यहाँ पर हम रिवाइज कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर आपको दिया था ये इक्वेशन और ये इक्वेशन, तो इसमें हमने क्या किया, सत्ताईस को अलग कर दिया तो आपके पास बचा one upon x minus two, जिसको हमने p consider कर लिया। यहाँ पर थर्टी वन को अगर आप बाहर निकालते हो तो आपके पास बच जाता है one upon y plus three, जिसको हमने q ले लिया। तो अब हमने इसकी जगह p ले लिया और इसकी जगह q ले लिया, तो आपका इक्वेशन ये बन गया, और सेकंड इक्वेशन भी उसी तरीके से ले लिया। तो थर्ड एंड फोर्थ इक्वेशन जब आपको मिला तो आपको क्या पता चला, जो हमने Practice set one point one में किया था, क्रॉस में अगर सेम नंबर मिलता है तो हम क्या करते हैं, पहले ऐड करते हैं फिर सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो यहाँ पर भी हमने वैसे ही किया, सत्ताईस यहाँ पर पी के साथ था, यहाँ पर सत्ताईस क्यू के साथ है, यहाँ पर इकतीस क्यू के साथ है, तो यहाँ पर इकतीस पी के साथ था। तो क्रॉस में सेम नंबर आता है तो हम पहले ऐड करते हैं फिर सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने पहले ऐड किया थर्ड एंड फोर्थ इक्वेशन को, तो यहाँ पर आपको ये वाली इक्वेशन मिली। तो ये इक्वेशन मिलने के बाद आपको पता चला अट्ठावन अगर हम थ्रू आउट डिवाइड करते हैं बोथ साइड, तो यहाँ पर आपको p plus q is equal to three मिलेगा, जो कि आपका इक्वेशन फाइव रहेगा। तो ये हो गया हमारा एडिशन वाला पार्ट। इसके बाद हमने किया सब्ट्रैक्ट। जब आपने सब्ट्रैक्ट किया तो आपको मिला minus four p plus four q is equal to minus four. तो यहाँ पर भी आपको क्या करना है, डिवाइड करना है बोथ साइड, लेकिन ये यहाँ पर माइनस फोर था तो हमने क्या किया, माइनस फोर को डिवाइड किया दोनों साइड। जब माइनस फोर से डिवाइड किया तो आपको p minus q is equal to one मिला, तो ये आपका इक्वेशन सिक्स बन गया। जब आपको इक्वेशन फाइव एंड सिक्स मिला तो उसके बाद जो हम इससे पहले के सम में किए हैं सम वन और टू में Practice set one point four के, वो अब यहाँ से स्टार्ट होगा। ठीक है, तो ये पूरा काम जब हमने इसलिए किया क्योंकि यहाँ पर हमें क्रॉस में सेम नंबर मिल रहा था। तो ये सेम नंबर जब मिला तो आपने पहले ऐड किया, फिर सब्ट्रैक्ट किया, आपको इक्वेशन मिला। अब जो इक्वेशन आपको फिफ्थ एंड सिक्स्थ वाली मिली है उसके बाद आपका जो फर्स्ट स्टेप है एडिशन वाला, वो वाला आप यहाँ पर फिर से अप्लाई करेंगे। तो फिफ्थ एंड सिक्स्थ इक्वेशन को आप ऐड करोगे, ऐड करोगे तो आपको एक वैल्यू मिलेगा पी वेरिएबल का। फिर उसके बाद पी को सब्सटीट्यूट करोगे आप फिफ्थ या सिक्स्थ वाली इक्वेशन में तो आपको क्यू मिलेगा। पी एंड क्यू मिलने के बाद आप रीसब्सटीट्यूट करोगे, रीसब्सटीट्यूट करोगे पी एंड क्यू का वैल्यू, तो आपको फिर से वो एक्स एंड वाई वाले फॉर्म में लेकर आना होगा। तो वो सब सॉल्व करने के बाद आपको एक्स एंड वाई का वैल्यू मिलेगा, जो यहाँ पर आपको मिला है एक्स का वैल्यू फाइव पॉइंट टू और वाई का वैल्यू माइनस टू। यह है आपका कंप्लीट सोल्यूशन। बच्चों मैं जानता हूँ कि थोड़ा सा लेंदी है, लेकिन स्टेप्स वही है, प्रैक्टिस करोगे तो ही आएगा। तो डेली प्रैक्टिस कीजिए और दो चार बार प्रैक्टिस आप करोगे तो आपको दिमाग में फिट हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन में अगर आप ध्यान देते हो तो देखिए one upon three x plus y यहाँ पर और यहाँ पर सेम है, और इस वाले में one upon three x minus y यहाँ पर भी सेम है। ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर मैं अज्यूम कर लेता हूँ let one upon three x plus y is equals to p ले लेता हूँ, एंड यहाँ पर one upon three x minus y इसको हम ले लेते हैं क्यू। बाकी जो जैसा है उसको वैसे ही रखेंगे। तो अब आपकी इक्वेशन क्या बनेगी, देखिए इस पूरे की जगह आपका आ जाएगा p plus ये one upon three x minus y की जगह आपका आ जाएगा q is equals to three upon four. ये है आपका इक्वेशन नंबर थ्री। यहाँ पर आपका क्या आएगा, देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा one upon two p minus one upon two q is equals to minus one upon eight. ये आपका बन जाएगा इक्वेशन नंबर फोर। अगर ये नहीं समझ आ रहा है तो देखिए यहाँ पर ये one upon three x plus y इसको हमने लिया था p, जो कि यहाँ पर ऑलरेडी है। अगर मैं इसको बाहर ले लेता हूँ तो ये टू ऊपर होता तो हम इसको टू पी लिख सकते थे, लेकिन अगर इसको आप बाहर लेते हो तो ये आपका वन अपॉन टू ही रहेगा। ठीक है, अगर आप बाहर भी लेते हो तो अप साइड का वन जो है वो तो वैसे ही रहेगा, वो फ्रैक्शन में ही रहेगा। वैसे ही यहाँ पर भी अगर आप इसको बाहर लेते हो तो one upon three x minus y ये हट जाएगा, तो अप साइड का जो वन है वो तो वैसे ही रहने वाला है। तो हम इसलिए यहाँ पर वन अपॉन टू पी और यहाँ पर minus one upon two q ले रहे हैं। अब ये जो फ्रैक्शन है इसको अगर हम हटाना चाहें तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे इक्वेशन फोर को बाय टू से, तो हमें क्या मिलेगा, देखिए जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर भी टू से मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पर भी टू से और यहाँ पर भी टू से, तो ये टू से ये टू कट हो जाएगा, ये टू से ये टू कट होगा और यहाँ पर टू वन ज़ा टू फोर ज़ा आएगा। तो मैं इसको डायरेक्टली ऐसे लिख सकता हूँ p minus q is equals to minus one upon four. ये आपका इक्वेशन बन जाएगा फिफ्थ। अब इसके बाद आप क्या करोगे, इक्वेशन थर्ड और फिफ्थ इसको ऐड करोगे, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए adding equation three and five we get, आपको क्या मिलेगा देखिए यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं तो प्लस की साइन डाल दीजिए। अब देखिए यहाँ पर ये टू पी आ जाएगा, ये प्लस क्यू माइनस क्यू दोनों कैंसिल हो जाएगा, is equals to यहाँ पर three upon four minus one upon four. तो देखिए डिनोमिनेटर सेम है, तो क्या करेंगे हम, इसको अगर आप आगे सॉल्व करते हो तो अपॉन में फोर कॉमन आ जाएगा, ऊपर थ्री माइनस वन आ जाएगा is equals to two upon four. तो अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो पी का वैल्यू यहाँ पर आपको वन अपॉन फोर मिलेगा। अब इसके आगे आप करोगे substituting p is equals to one upon four in equation three we get, p की जगह हम लिखेंगे one upon four plus q ऐसे ही रहेगा is equals to three upon four. देखिए थर्ड इक्वेशन ये है, तो पी की जगह हमने वन अपॉन फोर लिखा है, और बाकी का जो जैसा है वैसा ही लिखा है, ठीक है। अब इसको आगे सॉल्व कीजिए तो क्या मिलेगा देखिए, therefore Q is equals to three upon four, ये प्लस यहाँ पर आकर माइनस हो जाएगा वन अपॉन फोर। आगे इसको सॉल्व करना है तो देखिए डिनोमिनेटर सेम है तो हम सेम एक बार ले लेंगे कॉमन, और ये अपसाइड का थ्री माइनस वन ऐसे ही रहेगा। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो टू अपॉन फोर आ जाएगा। ये देखिए दोनों एक ही टेबल में कट होता है, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पर आपको वन अपॉन टू मिलेगा। तो देयरफॉर क्यू का वैल्यू यहाँ पर आपको वन अपॉन टू मिलेगा। तो यहाँ पर आपको पी एंड क्यू का वैल्यू मिलेगा, पी का है वन अपॉन फोर, क्यू का है वन अपॉन टू। लेकिन यहाँ पर हमारा क्वेश्चन जो है एक्स एंड वाई में दिया गया था, हमने पी एंड क्यू अज्यूम किया है, तो हम क्या करेंगे, रीसब्स्टिट्यूट करेंगे। लिखिए यहाँ पर resubstituting the values of P and Q, तो क्या मिलेगा देखिए हमें, पी का वैल्यू हमें मिला है वन अपॉन फोर, और हमने पी की जगह क्या लिया था, one upon three x plus y, यही लिया था पी की जगह, और क्यू की जगह हमें मिला है वन अपॉन टू, और क्यू की जगह हमने लिया था one upon three x minus y, बराबर। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, ये जब वन इससे मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर आपको थ्री एक्स प्लस वाई मिलेगा is equals to four one ज़ा four, three x minus y is equals to two. तो इसको हम नंबरिंग कर देंगे, three x plus y is equals to four, ये आपकी इक्वेशन नंबर रहेगी सिक्स वाली, क्योंकि हमने फिफ्थ वाली यहाँ पर यूज़ कर ली है, नंबर फाइव यूज़ यहाँ पर हो चुका है, तो ये रहेगा सिक्स, और ये जो दूसरी वाली इक्वेशन है ये हमारी रहेगी इक्वेशन नंबर सेवन। इसके बाद हम करेंगे ऐड, तो लिखिए यहाँ पर adding equation six and seven we get. आइए आगे का सोल्यूशन यहाँ पर करते हैं। यह है सेवन्थ वाली इक्वेशन, यहाँ पर हमने लिखा है ऐड, तो यहाँ पर प्लस की साइन ऐड कर दीजिए, यहाँ पर आपको मिलेगा सिक्स एक्स, ये प्लस वाई माइनस वाई दोनों ही कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर आपको मिलेगा फोर प्लस टू सिक्स। अब देखिए एक्स निकालने के लिए हमें एक्स को इधर भेज दो, या फिर आप डायरेक्टली भी कट कर सकते हो। देखो सिक्स वन ज़ा सिक्स वन ज़ा दोनों ही कट हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको एक्स का वैल्यू वन मिलेगा। तो अब आपको एक्स को सब्सटीट्यूट करना है किसी एक में और वाई का वैल्यू निकालना है। यहाँ पर हम लिखेंगे substituting x is equals to one in equation, किस में करेंगे, चलिए सिक्स वाली इक्वेशन में कर लेते हैं। थ्री ऐसे ही रहेगा, एक्स की जगह आ जाएगा वन प्लस वाई भी ऐसे ही रहेगा is equals to four, ठीक है। थ्री वन ज़ा three plus y is equals to four, therefore y को अकेला कर दो, फोर भी ऐसे ही रहेगा, ये प्लस थ्री यहाँ आएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा which is equals to one. तो y का वैल्यू यहाँ पर आपको मिलेगा वन। तो फाइनल आंसर आप कैसे लिखेंगे, x comma y is equals to one comma one is the solution. तो बच्चों यहाँ पर practice set one point four complete होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम practice set one point five start करेंगे। ऐसे ही और इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं बच्चों अगले वीडियो में, till then take care, bye.